Hello Everyone, Welcome to Ezra Learning Hindi और आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं Illusions के बारे में Well, यह Illusions क्या है? तो Illusions का मतलब तो Scientific Definition से ही पता चल सकता है तो इसका अंसर देने में Science याने विज्ञान ने अपना बहुत ज़ादा योगदान दिया है तो Science ने यह बता है कि Illusions basically Disordering of Stemuli को बोलते हैं जो कि हमारा Nerve System क्यारी करता है लेकिन यहाँ पर Stemuli का क्या मतलब हो सकता है? तो Stemuli का मतलब होता है Message तो इसे समझने के लिए आपको लगबग 5 Sense Organs याद होने चाहिए जो कि यह एर, Mouth, Skin, Tongue, Nose और यही Sense Organs sense करते हैं कि हमारे surrounding में आखिर क्या हो रहा है और इनी Sense Organs की जरिए यह Nerve System brain तक Message को Carry करता है बड़ जो इसकी खास बात यह है कि यह सारे चीज़े एकदम proper में होती है मतलब कि आप किसी चीज़ को भी देखते हो तो वो एकदम से proper अपने shape में दिखाई देती है लेकिन कुछ चीज़े ऐसे होती है जिनको यह identify नहीं कर पाता इसलिए यह चारे चीज़े आपको blur image दिखाई देती है और इसी को illusion कहते है मतलब कि जो हमारा nerve system है वो brain तक blur image को send करता है जिसके कारण से जो हमारा brain है वो इस image को recognize नहीं कर पाता और stimuli को impulse भी बोलते हैं जो कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था तो I hope कि आपको illusion अच्छे से समझ में आगे होगा तो आगे वीडियो में मैं आपको optical illusions याने की visual illusions के example दिखाने वाला हूँ इसलिए वीडियो को end तक देखिए और पूरा concentration के साथ तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं तो ये एक game होने वाला है और जैसे की game में rules होता है तेक उसी तरह से illusion वाले game में भी rules होगा तो आपको बस इसको follow करना है rule number one अगर आप एक dark room या फिर रात के समय इस वीडियो को देख रही है तो मैं आपको यही request करूंगा कि आप इस वीडियो को daytime देखे वरना आपके eyes के nerve system damage होने के chances ज्यादा रहेंगे जो next rule है उसमें आपको बस एक illusion दिखाए देगा जिसमें से आपको center पे इस फोकस करना है और उसके बाद अपने surrounding में देखना है और उसका effect देखना है और अगर आपको कोई फरक नहीं नजर आता तो आप वीडियो को repeat भी कर सकते हैं illusion number one झार झार आपको को एक बाता है अब आप अपने सराउंडिंग में देखिए ऐसा नहीं लग रहा है कि हर चीज़े घोल घूम गई है इल्यूजन नमबर सेकेंड अब आप अपने सराउंडिंग में देखिए ऐसा नहीं लग रहा है कि एक सरकल इडर मूव कर रहा है तो दूसरे सरकल उसके अल्टरनेट्वी डिरेक्शन लो मूव कर रहा है इल्यूजन नमबर थ्री आपको बस पिंक वाले सरकल के आउटसाइट में फोकस करना है ऐसा नहीं लग रहे कि यह वसर सर्फ Blink कर रहे हैं अब आपको इस X पर फोकस करना है ऐसा नहीं लग रहे कि अब यह जो Pink Blink हो रहा था वो आप ग्रिम में चेंज हो गया है अगर आपको इसमें कुछ फर्ट नहीं नजर आया तो आप इस वीडियो को एक बार और रिपेट कर सकती है यूजर नमबर फूर अब आप अपने सराउंटिंग में देखिए ऐसा नहीं लग रहे हैं कि हर चीज एक्सपेंड हो रही है तो ये थे कुछ ऐसे इल्डियूजन्स जो कि आपको गुमराह करने में काबिल थे तो वीडियो अगर अच्या लगाओ तो वीडियो को लायक करके अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर श्येयर कीजए जाथ ही चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नॉटिफिकशन ब्ल को और आपको इस वीडियो को कौन सा इल्यूजन सबसे बैस्त लगा मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बता और विडियो अगर अच्छा लगाओ तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस विडियो को जरूर शेयर कीजिए and then thanks for watching